नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से हम इंस्टॉल करें Indicator MetaTrader 4 के अंदर। दोस्तों कई बार लोग कहते हैं कि मुझे ये वाला Indicator चाहिए और ये जैसे कि मान लो अ, कहते हैं मुझे सपोर्ट रेजिस्टेंस का Indicator चाहिए या मुझे वी वैप का Indicator चाहिए जो कि MT4 में डिफ़ॉल्ट अवेलेबल नहीं होता है। लेकिन MT4 आपको दोस्तों ऑप्शन देता है जिसमें कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं, आउटसाइड सोर्स से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और अपने MetaTrader 4 में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किस तरीके से हम MetaTrader 4 के इंडिकेटर्स डाउनलोड कर सकते हैं, कौन-कौन से तरीके हैं डाउनलोड करने के। तो सबसे पहले मान लीजिए आपको वीवैप का Indicator चाहिए तो आप गूगल पे सबसे पहले जाएंगे और गूगल पे आप लिख सकते हैं M T four V WAP indicator, V WAP indicator download. तो इस तरीके से किसी भी Indicator का नाम आप लिखेंगे तो उसके बारे में कुछ एक यहाँ पर जानकारी आ जाएंगे। अब अगर आप MetaTrader 4 यूज़ करते हैं तो आपको M Q L five dot com वाले पे नहीं जाना है, क्योंकि M Q L five dot com वाला जो वो MetaTrader 5 के बारे में बता रहा है। तो हमें, हम इस पे जा सकते हैं जो कि ऊपर एक MT4 के बारे में Indicator लिखा हुआ है। तो जैसे ही हम ऊपर वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर हमें एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है पूरी कि वीवैप कैसे काम करता है, क्या है। अगर अब इसमें हम देखेंगे कि हमारे पास Indicator का डाउनलोड लिंक है या नहीं है। जैसे इस, इसमें हमें MT4 का डाउनलोड लिंक यहाँ पे यहाँ लिख रहा है कि लेकिन इसमें डाउनलोड लिंक नहीं है। वापस चले जाते हैं और दूसरे किसी टैब में देखते हैं जहाँ पर हमें इसका लिंक मिल जाए। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए ये, ये भी एक ऑप्शन दे रहा है आपको। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, वीवैप के बारे में जानकारी मिलेगी। ये यहाँ पर देखिए आप, ये यहाँ पर एक डाउनलोड लिंक दे रहा है, वीवैप डाउनलोड करना, वीवैप बैंड्स Indicator. ये वीवैप को बैंड वाला Indicator है, तो इसको हम इसमें अपर लोअर बैंड दिए हुए हैं। तो इसको हम जैसे अब यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक फोल्डर ओपन होता है हमारे सामने। अब ये फोल्डर में आपको जब आप राइट क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, इसको एक्सट्रैक्ट टू वीवैप बैंड्स ऐसे कर सकते हैं राइट क्लिक करके। तो जब आप ऐसे करेंगे तो यहाँ पे ये खुल जाएगा। दोस्तों कई बार कुछ लोगों के, अ, कंप्यूटर में ये इस तरीके से ये बुक्स के टाइप का आइकन बना नहीं आएगा। अगर उनका ऐसा आइकन नहीं बनाता तो वो अपने, अ, लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर विनरार software इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर वो विनरार या विनजिप software इंस्टॉल करेंगे तो फिर इस तरीके का आ जाएगा और एक्सट्रैक्ट करने का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो अब ये यहाँ पर दोस्तों देखिए वीवैप का ये आ गया, यहाँ पर ये देखिए ये Indicator आ गया।
अब यहाँ पर जो Indicator के दोस्तों एक्सटेंशन होते हैं वो दो होते हैं दोस्तों, एक होता है डॉट एम क्यू फोर और दूसरा होता है डॉट ई एक्स फोर। तो जो dot E X four file है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं और dot M Q L file भी आप यूज़ कर सकते हैं। Dot M Q L file जो होती है वो आपकी सोर्स कोड की फाइल हो सक होती है, यानी कि बाद में आप चाहें किसी से कुछ मॉडिफिकेशन कराना, कुछ चीज़ कराना तो भी आप इसमें आराम से करा सकते हैं। और इसको हम क्या करेंगे अब दोस्तों, इसमें जो हमारे पास जो अभी Indicator डाउनलोड हुआ था, अब हमें इसको कॉपी करना है। यहाँ पर आएंगे, हम इसको कॉपी करेंगे, ठीक है। हम इसको कॉपी कर सकते हैं, इसको कट कर सकते हैं, जो मर्जी हम कर सकते हैं। और उसके बाद हम आएंगे अपने MetaTrader 4 के software में। यहाँ पर हमें जाना है फाइल में और उसके बाद ओपन डेटा फोल्डर में, और उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आएगा एम क्यू एल फोर का और उसके बाद इंडिकेटर्स का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे दोस्तों अगर आपको चाहिए कि भाई आपके जो सारे Custom Indicator हैं वो एक ही जगह रहें और बार-बार उनको ढूंढना ना पड़े, तो यहाँ पर आप कोई फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं उस पर। जैसे मैं यहाँ पर अपना नाम लिख रहा हूँ परवीन, और यहाँ पर मैंने इसको किया और यहाँ पर परवीन के अंदर मैं गया और मैंने इसको पेस्ट कर दिया। अब इसको करने के बाद दोस्तों क्या ऑप्शन है, दो चीज़ें कर सकते हैं आप, या तो MT4 को बंद कर दीजिए, दोबारा चालू कर दीजिए, या फिर यहाँ राइट क्लिक कीजिए नेविगेटर विंडो में और रिफ्रेश का बटन दबाइए। तो जैसे ही आप रिफ्रेश का बटन दबाएंगे तो यहाँ पर जो नेविगेटर विंडो है वो रिफ्रेश हो जाएगी और जो जो चेंजेस हमने अभी अपडेट किए हैं वो चेंजेस यहाँ पर रिफ्लेक्ट होने शुरू हो जाएंगे। तो इसके लिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं दोस्तों, ये सारे चेंजेस जो अभी रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, जो भी हमने चेंजेस करे हैं वो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। जैसे ही रिफ्लेक्ट होंगे उसके बाद हम देखते हैं कि किस तरीके से हमें फोल्डर यहाँ पे दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी ये जो विंडो है वो अपडेट हो गई और यहाँ पर ये फोल्डर जो है आ गया परवीन के नाम से, इसके अंदर ये वी बैक का Indicator भी आ गया। अब हम इसके अंदर दोस्तों डबल क्लिक करेंगे, इनपुट पे जाएंगे, यहाँ पे सारे इनपुट हैं इसके, जो आपको चेंज करना है अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हो, जैसे मर्जी आप इसमें चेंज करने के बाद इसको अप्लाई कर सकते हो। तो जैसे ही अप्लाई करोगे तो यहाँ पर ये देखो वी वेब का बैंड के साथ Indicator जो था वो अपलोड हो गया है और अपडेट भी हो गया है। इसको हम अपने ट्रेडिंग में यूज़ कर सकते हैं। एक तो तरीका यह है दोस्तों, दूसरा तरीका यह है कि आप MetaTrader 4 में यहाँ टर्मिनल खोलेंगे, टर्मिनल में यहाँ पे कोड बेस खोलेंगे और कोड बेस में आपको जो, जो भी इनके लेटेस्ट Indicator आए होते हैं वो Indicator यहाँ पर मिल जाते हैं, जिन पे एफ लिखा हुआ है, ये छोटा सा आइकन एफ का बना हुआ, वो सब इंडिकेटर्स हैं। जिन पे ये जो है ग्रेजुएट का साइन बना हुआ है, वो सब Expert Advisors हैं। तो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ऐसे चेक करके कौन सी चाहिए नई चीज़ आई। जैसे यहाँ पर ये देखो, ये दोस्तों ये दिया हुआ है R S I plus moving average, और देखो ये पीवट MT4 का दिया हुआ है। जैसे पीवट पॉइंट का पीवट पॉइंट का Indicator डाउनलोड करना था, तो इसको सीधे यहाँ पर क्लिक करो, डाउनलोड का बटन दबाओ और डाउनलोड हो जाएगा Indicator आपका बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पर काफ़ी सारे हैं और आप इसमें से ये देखो इसको अप्लाई करेंगे, अप्लाई का ऑप्शन आ गया सीधा, ये देखो अप्लाई हो गया और अप्लाई होने के बाद यहाँ पे इसने पिवट पॉइंट भी दिखा दिए हैं। तो इस तरीके से भी आप यहाँ पे इसको आराम से Indicator को लगा सकते हो दोस्तों, आराम से Indicator लगा सकते हो, कोई भी Indicator. ये देखो यहाँ पे ये पिवट पॉइंट का Indicator अप्लाई हो गया। अब ये Indicator आपको देखने को कहाँ मिलेगा, यहाँ पर एक नया फोल्डर बन जाएगा दोस्तों डाउनलोड्स के नाम से। ये देखो ये डाउनलोड्स के नाम से फोल्डर बन गया, इसके अंदर ये पिवट का Indicator आ गया। और कोई भी Indicator जैसे R S I plus moving average का Indicator, इसको राइट क्लिक करो, डाउनलोड पे क्लिक करो, डाउनलोड करने से यहाँ पर जो Indicator है वो आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। और इनपुट पे आओ, ओके करो और ये लो आपके लिए Indicator रेडी हो गया। ये देखिए यहाँ पर नीचे आपकी आरएसआई और मूविंग एवरेज दोनों एक साथ आ रही हैं। आरएसआई और मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर बहुत सारे लोग मांगते हैं ना, आरएसआई और मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर चाहिए जी, तो ये लो, ये रहा आरएसआई और मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर, फ्री में आपको Indicator मिल जाएगा। बहुत से लोग दोस्तों क्या करते हैं कि यहीं से Indicator उठाते हैं, गूगल से Indicator उठाते हैं, उनका एक टेम्पलेट बनाते हैं चार पाँच Indicator का मिला के कॉम्बिनेशन, और आपको वो दे देते हैं कि ये हमारा ट्रेडिंग सिस्टम है, दस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार रुपये का, पता नहीं अलग अलग कॉस्टिंग, अलग अलग चार्जेस लेके लोग आपको दे देते हैं। तो आप इसको फ्री में यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड करिए। इसके अलावा हमारी वेबसाइट जो Mcx Sure Gain है, वहाँ पर भी हमने आपको देखो पेजेस में जाओगे तो यहाँ पर पेजेस में आपको फ्री MT4 indicators का एक टैब मिलेगा। इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे Indicator, हज़ार पंद्रह सौ Indicator हैं और सारे के सारे एम क्यू एल फाइल्स हैं, मतलब कि आप उसमें बाद में चेंजेस कर कर भी सकते हो, करवा भी सकते हो। अगर आपको कोडिंग का कोई भी एक्सपीरियंस है तो आप वो चीज़ें कर सकते हो। देखो जैसे ये पेज बाई पेज है, यहाँ पे कोई भी पेज पे आप जाओगे सिंपली यहाँ पे फार्मूला क्या करना है दोस्तों, सिंपली आपको उठाना है। जैसे ये देखो यहाँ पर देखो ए ए डी एक्स के Indicator सारे जिसमें एरो भी आ रहे हैं, इस पर मान लो ये वाला Indicator हमें चाहिए तो डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड क्लिक होने से डाउनलोड हो जाएगा Indicator M Q L file में। और ये देखो जैसे एम क्यू एल फाइल में हो गया, इसको हम जाएंगे शो इन फोल्डर करेंगे, शो इन फोल्डर करके इसको कॉपी कर लेंगे और फिर जाएंगे MT4 के अंदर, MT4 के अंदर फाइल में जाएं और फाइल में जाने के बाद ओपन डेटा फोल्डर में जाएं और उसके बाद एम क्यू एल फोर में जाएं, इंडिकेटर्स में जाएं और यहाँ पे अपने फोल्डर में जाएं और पेस्ट कर दें उसको। सीधा पेस्ट करने के बाद MT4 को क्या करना है, एक बार या तो बंद करके चालू कर लो या फिर यहाँ पे राइट क्लिक करके रिफ्रेश कर लो, Indicator आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों ये था किस तरीके से हम कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इसकी डिमांड करते हैं कि ये वाला Indicator लगाना है, वो वाला Indicator लगाना है। तो ये वीडियो हमने इसीलिए बनाया कि आराम से आप देखो किस तरीके से लगाते हैं और आराम से अपने हिसाब से जाके गूगल पे सर्च करके इंडिकेटर्स लगा लो। तो दोस्तों ये देखो ये भी Indicator लग गया। बहुत अच्छे अच्छे इंडिकेटर्स हमारी वेबसाइट पे Mcx Sure Gain पे आपको देखने को मिल जाएंगे। आप जाइए और देखिए इंडिकेटर्स को और अपने हिसाब से उनको अप्लाई कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नई टिप्स या ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और हैप्पी ट्रेडिंग।